जय मां भद्रकाली, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Balaji astrology में। तो कन्या राशि वालों एक एक दुश्मन ठिकाने लगेगा, क्योंकि शनि देव का माथा ठनक गया है और यह सबक आपको जीवन भर याद रहेगा। जल्दी से चुपचाप इस वीडियो को बंद कमरे में देख लो। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव, जय बालाजी अवश्य लिखे। तो दोस्तों लिए आज इस वीडियो की शुरुआत करेंगे हम गुरुजी के एक छोटे से अनमोल विचार से। दोस्तों, हमारे गुरुजी आज की कलयुग ही रिश्ते की एक बड़ी ही कड़वी सच्चाई बता रहे हैं। हमारे गुरुजी कहते हैं कि आजकल के रिश्तों की हकीकत यही है, अगर सुन लो तो सुलझ जाएंगे और सुना दो तो उलझ जाएंगे। यही आज के रिश्ते की सच्चाई है दोस्तों। ऐसा होता भी है, अगर हम किसी को उसकी सच्चाई बताएंगे तो वह सच्चाई सामने वाले इंसान को कड़वी लगती है, क्योंकि कोई भी इंसान आज के समय में अपनी सच्चाई नहीं सुनना चाहता है। सबको झूठी तारीफें पसंद है, सबको झूठी बातें अच्छी लगती है, लेकिन अगर गलती से सच बोल दो तो रूठ जाते हैं लोग। इसलिए अगर आज किस कलयुगी और स्वार्थी भरी दुनिया में रिश्ते बचाने हैं तो सिर्फ झूठ और कपट पर चलने दें, तभी आपके रिश्ते बेहतर बनेंगे, क्योंकि यह सच्चाई है। हम आपको गलत सीख नहीं दे रहे हैं। तो अपने जीवन में भी आप ध्यान रखिएगा कि अगर कोई व्यक्ति सच्चाई सुनने पर रुकता है तो उसे मनाए नहीं, और जो व्यक्ति सच्चाई सुनने पर भी आपका साथ दे उसके साथ आप रिश्ता हमेशा के लिए जोड़ ले। तो दोस्तों, गुरुजी का यह ज्ञान आपको अच्छा लगा होगा। आइए अब कुछ सावधानियां हम आपको बता देते हैं जो आपको आने वाले समय में बरतना है। दोस्तों, आप अपने किसी करीबी मित्र की पैसों को लेकर सहायता कर सकते हैं, लेकिन पैसा ऐसी चीज है जो खून के रिश्ते को भी खून करने पर मजबूर कर देता है। पैसा ऐसी चीज है जो अच्छे से अच्छे रिश्ते को भी तोड़ देता है। पैसों की माया से आपको दूर रहना है, ना तो रिश्तों के बीच में पैसे लाने हैं और ना ही घमंड लाना है। आपको यह चीज ध्यान में रखना है। और एक चीज हम आपको बता रहे हैं कि अगर आपके जीवन में कोई भी समस्या और कोई भी तकलीफ आ रही है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में अपने नाम के साथ लिखकर अवश्य बताएं। हम आपको उसका समाधान अवश्य प्रदान करेंगे, क्योंकि दोस्तों, आप सभी हमारा परिवार है, आप सभी हमारे अपने लोग हैं। हम नहीं चाहते कि आपको किसी भी प्रकार की तकलीफ हो, आपको किसी भी प्रकार का दुख झेलना पड़े, तो आप अवश्य बताएं। इस वक्त आपका परिवार बहुत ज्यादा खुश रहेगा और इसका कारण होंगे आप, क्योंकि आपकी तरक्की के अब कई सारे मार्ग खुलेंगे और इस खुशी में आप अपने परिवार को कहीं बाहर भी रेस्टोरेंट या होटल में लेकर जा सकते हैं। अपने बच्चों की जीत को पूरा करना कभी-कभी आपके लिए नुकसानदायक भी हो सकता है, क्योंकि बच्चों की हर जीत पूरा करने से उनमें हीनता की भावना भरेगी। अपनी बुरी आदतों को इस वक्त आप त्यागने की कोशिश करें, और आपकी बुरी आदत क्या है यह आप अच्छे से जानते हैं। उन आदतों को समय रहते छोड़ देंगे तो जीवन में बहुत आगे आप निकल जाएंगे।
अब आपको एक छोटा सा उपाय बता रहे हैं। मित्रों, जीवन में यदि आपके किसी प्रकार की दुख तकलीफ चल रही है, आपकी कोई मनोकामना है जो पूर्ण नहीं हो रही है, तो ध्यान से सुनिए। यह उपाय शिवजी के मंदिर में एक लोटा जल लेकर और एक पूरे चावल का टुकड़ा लेकर चढ़ाइए और उन्हें अपनी मनोकामना बोलें और जीवन में जो दुख तकलीफें और उनके बारे में स्मरण करके जल चढ़ा दीजिए। फिर मित्रों, आप देखेंगे कि किस तरह से आपके जीवन में परिवर्तन हो रहा है, किस तरह से आपके जीवन से दुख और तकलीफ को दूर होगी। मित्रों, हमारे गुरुजी कहते हैं कि उनके कर्जदार और वफादार हमेशा रहिए, जिन्होंने आपके बुरे समय में आपका साथ दिया है, क्योंकि अंजाम की खबर तो कर्ण को थी, लेकिन बात तो दोस्ती निभाना की थी। मित्रों, अपने जीवन में भी हमेशा ध्यान रखिएगा कि यदि किसी इंसान ने आपका बुरे समय में साथ दिया है, तो आपका भी फर्ज बनता है कि आप भी उसे इंसान का साथ दो, अंजाम चाहे जो भी हो। लेकिन मित्रों, आपको कभी भी उनका एहसान नहीं भूलना चाहिए। तो गुरुजी के इस ज्ञान को अपने जीवन में अमल करने के बाद मित्रों बढ़ते हैं, समय अंतराल की ओर बता देते हैं कि जिंदगी में इस वक्त खुशियों के कुछ नए रास्ते खुलना वाले हैं। आपकी प्रतिभा लोगों के सामने आएगी, लेकिन आपको अपने खास कम पर गोपनीय तरीके से करने की जरूर है। मित्रों, उन्हें जितना ज्यादा गुप्त रखकर करेंगे, वह कम उतने ही बढ़िया तरीके से होते जाएंगे। अनुभव लोगों से आपकी बातचीत होगी और कोई समस्या भी बहुत जल्दी सुलझने लगेगी। मित्रों, बता देते हैं कि आप में अनुभव की कोई कमी ही नहीं है, लेकिन फिर भी आप कुछ क्षेत्र में अपने लोगों से बहुत बढ़िया अनुभव प्राप्त करेंगे। जल्दी गुस्से में ए जान से आपके संबंध खराब हो सकते हैं। मित्रों, कई बार बहुत से संबंध बिगड़ना की वजह केवल एक ही होती है, बेवजह का गुस्सा करना। मित्रों, आपको बता देते हैं कि अपने गुस्से अहंकार पर थोड़ा सा नियंत्रण रखें और हां, सरकारी कागजों को कंप्लीट रखें, जैसे कि मकान के रजिस्ट्री हो गई, गाड़ियों हो गए कि आपको व्यवस्थित रखती है। खर्च बढ़ने से आप थोड़े से परेशान हो सकते हैं, लेकिन जो खर्च बढ़ रहे हैं यह मित्रों आवश्यक खर्चा, इन्हें करना और इन्हें टालना आपके बस में नहीं। प्रॉपर्टी खरीदी बिक्री से जुड़े कम बिल्कुल भी ना करें, हो सके तो आगे के समय के लिए टाल दे मित्रों, लेकिन इस वक्त सिर्फ और सिर्फ वर्तमान जीवन पर ध्यान दें। बिजनेस में व्यवस्था रहेगी, मेहनत के मुताबिक अच्छी इनकम भी आपको प्राप्त होगी और सरकारी कम में किसी अनुभवी की सलाह लेना जरूरी है। नौकरी पेश लोगों को अच्छे मौके मिल सकते हैं, ये बात बहुत मेन रखती है। मित्रों, संबंध बेहतर बनाने हैं तो नरम लहजा रखें और हां, प्रेम संबंधों में मजबूती बढ़ेगी, सेहत बहुत अच्छी रहेगी। प्रोटीन व्यवस्थित रखना जरूरी है, खान पान व्यवस्थित रखना जरूरी है। फिलहाल किसी भी कम में आपको हड़बड़ी बिल्कुल नहीं करनी है। जैसे जैसे अवसर आपको मिल रहे हैं उन्हें स्वीकार करें और पर्यटन करते रहे। जिन लोगों के साथ रिश्तों में नकारात्मकता है उन्हें देखने का नजरिया बदलेगा।
मित्रों, और रिश्ते पूर्ण बहुत बेहतरीन होंगे। मित्रों, आप सभी को बता देते हैं कि अपने लोगों के साथ जुड़कर रहना आपके लिए बहुत जरूरी होगा। साथ ही में इस बात का भी ध्यान रखिएगा, मित्रों की पुराने विवादों को दूर करने का समय बहुत बढ़िया चल रहा है। लंबे समय से जो विवाद रहे थे, उन विवादों को जड़ से खत्म करने की कोशिश आपकी द्वारा की जाएगी। कम की जगह में या घर की सजावट में थोड़ा बदलाव करने की कोशिश करें और अभी तक मिले हुए अनुभवों का इस्तेमाल करते हुए नए कम की जिम्मेदारी मिल सकती है। रिलेशनशिप संबंधित निर्णय लेने के लिए आप अभी तैयार नहीं हैं। खुद को वक्त देने की कोशिश करें, पार्टनर को समझना की कोशिश करें। मित्रों, क्योंकि हवा में बातें करना कभी-कभी आपके लिए नुकसानदायक भी हो सकता है। खास दोस्त की मदद से कोई फैसला लेने में आसानी होगी जानते हैं तो आई कुछ चमत्कारी उपाय हम आपको बताते हैं जो आपके जीवन का कल्याण करने के लिए कारगर सिद्ध होंगे। मित्रों, ध्यान से सुनिएगा, जल का छोटा सा उपाय, एक तांबे के लोट में जल और उसमें थोड़ा सा लाल चंदन मिला दे। उसे पत्र को अपने सिरहाने पर रखकर रात को सो जाना है। सुबह उठकर सबसे पहले उसे जल को पीपल के वृक्ष पर चढ़ा दें। इस सात दिनों तक आपको करना है। धीरे धीरे आपकी परेशानी दूर होती जाएगी। मानसिक रूप से आप खुद को स्वस्थ महसूस करेंगे और तनाव मुक्त हो जाएंगे। अगर पीपल का पेड़ नहीं है तो बाहर कहां गमले में विसर्जित कर दें। ऐसा करने से मित्रों, आपके ऊपर से दुख दर्द, तनाव सब दूर होने लगेंगे। यह था पहले उपाय। हम आपको बताते हैं, घर में तुलसी के पौधे में शालिग्राम जी को अवश्य रखें। वह रोज उसे पर जल जरूर चढ़ाई। रविवार को छोड़कर एवं भगवान श्री हरि विष्णु जी की आराधना करें। इससे पति पत्नी के बीच के संबंध मधुर बने रहते हैं। दाम्पत्य जीवन में उन्नति होती है। चार चंद लगता है। मित्रों, ध्यान रखिएगा कि परिवार के बड़े लोगों के साथ विवाद होने की संभावनाएं बन रही हैं। आपको ध्यान रखना है कि अपने से बड़े लोग सम्मान करना है। आप मानसिक रूप से थका हुआ महसूस करेंगे। इस वजह से आपको कुछ भी समझ नहीं आएगा, क्योंकि आप में ऊर्जा की कमी रहेगी। मित्रों, आपको ध्यान रखना है कि अपने मन को तरोताजा करने के लिए कुछ समय एकांत में बिताएं, नया काम सीखने की कोशिश करें, नयापन जिंदगी में लेकर आए। बड़ा बदलाव और बड़ा परिवर्तन जीवन में आने ही वाला है। वहीं आपको ध्यान रखना है कि अपने विचारों से मिलते जुलते लोगों के साथ मेल मिलाप बढ़ाना जरूरी होगा कि जब विचार आपस में मिलेंगे तभी कुछ नयापन आएगा। काम से संबंधित बातों में व्यवस्था बने रहने के बाद भी किसी न किसी काम से संबंधित तनाव होगा, लेकिन इस तनाव को अपने दैनिक जीवन पर ज्यादा हावी नहीं होने देना है, क्योंकि दैनिक जीवन की अस्त व्यस्त रहे।
मैं तो आपका मन कहीं भी नहीं लगेगा। मित्रों, पार्टनर का आपके लिए आकर्षण बढ़ता हुआ नजर आएगा। पार्टनर और आप अपने आप को करीब महसूस करेंगे। दोनों के बीच की दूरियां मिटेगी और खान पान से संबंधित बदलाव और व्यायाम की वजह से सेहत और मानसिक स्थिति में बदलाव करने की कोशिश करें। आपको बता दें कि लोगों के द्वारा छिपाई गई बातें सामने आने से किसी व्यक्ति पर कितना विश्वास करना है यह स्पष्ट होगा। आपको पता चलेगा कौन अपना है, कौन पराया है, कौन धोखा दे रहा है। साथ ही आगे कुछ उपाय और है, ध्यान से सुनना मेरे प्यारे परिवार के लोग। मित्रों, इस बात का ध्यान रखिए, कुछ बातों की वजह से आपको तकलीफ हो सकती है, लेकिन बातें सामने आने के कारण आप सतर्क हो जाएंगे। जी हां, अब बात करें अगर पैसों की तो पैसों से संबंधित किए गए काम लाभदायक रहेगी। किसी व्यक्ति के लिए महसूस होने वाले भावनाएं केवल आकर्षण, हैडर या प्रेम है। मी अपने जीवन में दो गुण बहुत आसानी से आपको समझने ही, एक तो व्यक्तियों की परख और दूसरा अपनों की परख। अब आपको ध्यान रखना है कि जो आकर्षण आपको महसूस हो रहा है वह प्रेम है या आकर्षण ही, इसे समझना होगा। यात्रा से संबंधित योजना अगले कुछ दिनों में बनाई जा सकती है, तो यह यात्रा बहुत ही सुंदर होगी। यह यात्रा परिवार के साथ हो सकती है, तो थोड़ा सा ध्यान रखिए मित्रों, अगर आप बहुत ज्यादा लंबे समय के बाद किसी यात्रा पर जा रहे हैं तो थोड़ा सा सतर्क रहना होगा। आ और थोड़ा सा सतर्कता करेंगे तो ना तो किसी प्रकार की हानि होगी और न ही किसी प्रकार का नुकसान होगा। काम से संबंधित बातों की वजह से खुद पर तनाव न हो, इस बात का ध्यान रखें और काम से संबंधित कोई भी निर्णय भावों को होकर नहीं लेना है। क्या होता है यही कि भावुकता में आप अक्सर कुछ गलत निर्णय लें मिलते हैं और इस गलत निर्णय का खामियाजा आपको लंबे समय तक भुगतना पड़ता है। आपको ध्यान रखना है कि केवल अपनी जिद को महत्व देने की वजह से दिक्कत हो सकती है। आपको अपने जिद्दी वाले रवैया पर थोड़ा सा सावधान रहना है, थोड़ा सा विराम लगाना है। गले की खराश और खांसी से तकलीफ थोड़ी मात्रा में होगी तो सेहत के प्रति लापरवाही नहीं बरते तो ही आपके लिए बेहतर रहेगा और ध्यान रखिएगा। मित्रों, आपकी काबिलियत और इच्छा शक्ति का उपयोग ठीक से करने की कोशिश करें और इस बात का भी ध्यान रखिएगा, काम की जगह किसी भी व्यक्ति के साथ अपने निजी बातें बिल्कुल भी शेयर ना करें, बिल्कुल भी ना बताएं मित्रों, क्योंकि ऐसा करना आपके लिए उन नुकसानदायक हो सकता है। मित्रों, ये बता दीजिए कि पार्टनर और आपके बीच होने वाले विवाद की संभावनाएं बन रही हैं। धैर्य से काम लें, आपको विवाद से बचना है, क्योंकि विवाद में अक्सर रिश्ते भी खत्म होते हैं और संबंध भी टूट जाते हैं। अपने विचारों से बाहर निकलकर नई बातों पर ध्यान देने की कोशिश करें और नई बातें जीवन में नयापन लाने का सबसे पहला गुण होता है।
आपको बता दी जिन बातों की वजह से आपको अपीयर्स महसूस हो रहा था। खैर, कुछ समझ नहीं आ रहा था क्या करना है, क्या नहीं करना है, तो उन बातों में बदलाव करने की कोशिश करें, क्योंकि बदलाव बहुत जरूरी है किसी भी कार्य में, फिर चाहे जीवन हो या कर्म हो। अन्य लोगों की मदद से आपको राहत मिल सकती है। अन्य लोगों का सहयोग आपको प्राप्त होगा और कैरियर से संबंधित प्राप्त हुए अनुभव का इस्तेमाल करते हुए आप काम से संबंधित अपनी समस्याओं को दूर कर पाएंगे। मनचाहे व्यक्ति से असहमति मिलने से तनाव रहेगा, तनाव बढ़ सकता है, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। मित्र की कंधों में जकड़न महसूस होगी और जीवन में संतुलन बनाना आपके लिए आसान रहेगा, क्योंकि जब सुख और दुख आएंगे तो जीवन में संतुलन बनाएंगे, तभी आप उसे आसानी से निपट पाएंगे। मित्रों, आपको ध्यान रखना है, संतुलन की वजह से करीब कि लोगों को वक्त दे पाएंगे, क्योंकि आप कई समय से अपनी अस्त व्यस्त दिनचर्या से बाहर ही नहीं आ पा रहे थे, तो अब जीवन में संतुलन बन रहा है। अब आप एक दूसरे के करीब महसूस करेंगे और लोगों के साथ जुड़े रहने की वजह से आपको आनंद भी रहेगा और सकारात्मक दृष्टिकोण भी बनेगा। मित्रों, काम से संबंधित ट्रेनिंग के कारण आपका विश्वास बढ़ेगा, जो काम को अधिक उत्साह के साथ कॉल करने के लिए उपयुक्त साबित होगा, क्योंकि जब आप कार्य से संबंधित ट्रेनिंग पर चाहेंगे, ट्रेनिंग के दौरान आपको नई नई बातें, नई नई जानकारियां और नए रहस्य सीखने को मिलेंगे। आपको बता दें कि जिस व्यक्ति के साथ आप रिलेशनशिप में हैं, उनके व्यक्तित्व की पहचान आपको आर एस फिफ्टी तरह से नहीं हुई है, अर्थात आप दोनों को एक दूसरे से नहीं समझ पा रही थी ठीक से, इसलिए व्यक्तिगत बातों की चर्चा बिल्कुल भी आपको नहीं करना है। व्यवसायिक क्षेत्र में किसी कर्मचारी का नकारात्मक रवैया आपकी परेशानी का कारण बन सकता है, तो बेहतर होगा कि सभी काम अपनी देखरेख में ही करवाएं। बेहतर होगा कि सरकारी कार्यालय में किसी भी अधिकारी के साथ उलझने की बजाय शांति और धैर्य रखना आपके लिए और कार्यों को हल करने में सहायक रहेगा। में लापरवाही तथा व्यवस्थित दिनचर्या की वजह से पेट खराब हो सकता है, तो अपने अल्लाह बेशक इच्छाओं पर भी कंट्रोल करना अति आवश्यक। कि मित्रों, आपको बता दें कि घर का वातावरण जो है वह थोड़ा सा फालतू लग सकता है। अब घर का वातावरण मंगलमय बनाने के लिए आपको कुछ प्रयास करने होंगे। प्रेम संबंधों को पारिवारिक स्वीकृति मिलने शेष जल्दी ही विवाह में परिणत तो होने का आपका सपना पूरा होने वाला है। वहीं आपको बता दो मित्रों की ये समय रहेगा, इस समय के अभाव में आपके सामने आपके ही कुछ ऐसी गलतियां आएंगी जो आपने बीते वक्त में की थी, तो उन गलतियों को आपको दोहराया नहीं है, जीवन से सीख लेनी है, यही इस बात का परिणाम होगा। आइए दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं अशुभ ग्रह के दोष को दूर करने के उपाय। ये उपाय आपकी किस्मत खोल देगा। आप बस अंत तक इस वीडियो को ध्यान से देखें। जीवन में बाधाओं और चुनौतियों के लिए अशुभ ग्रहों को जिम्मेदार माना जाता है।
ग्रहों के दुष्प्रभाव को कम करने के लिए मुख्य द्वार पर कपूर का पानी छिड़कना एक प्रभावी उपाय है। यह पानी घर से नकारात्मक शक्तियों को दूर करता है। अगर आप नियमित कपूर के पानी का छिड़काव करते हैं तो जीवन में सफलता के मार्ग खुलने लगते हैं। और दोस्तों, दूसरा उपाय है, घर के मुख्य द्वार पर कपूर का पानी छिड़कने से ग्रहों का आशीर्वाद प्राप्त होता है। इससे घर में सुख समृद्धि आकर्षित होती है और घर में खुशहाली मां लक्ष्मी मां अन्नपूर्णा के कदम पड़ते हैं, जिस घर हरा भरा रहता है। हमेशा हमेशा के लिए कुछ सावधानी है, ध्यान से सुनना। दोस्तों, 11 करोड़ डीट की संपत्ति हाथ लगने वाली है। आपके पैर जमीन पर नहीं टिकेंगे, क्योंकि अब आपकी किस्मत एकदम से चमकने वाली है। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी भविष्यवाणी कभी गलत नहीं होती है। अगले सात दिनों में ग्रह गोचर और खुद बालाजी महाराज आपकी जिंदगी में करने वाले हैं एक ऐतिहासिक परिवर्तन। मिल चुके हैं प्रचंड संकेत, क्योंकि अगले सात दिनों में दोस्तों आपको आपकी जिंदगी का हर एक सुख मिलने वाला है। अब दोस्तों तरसने के दिन जा चुके हैं, अब स्वर्ग जैसी जिंदगी आपकी होने वाली है। बागेश्वर बालाजी महाराज की कृपा आपके ऊपर बरसने वाली है, क्योंकि आपकी राशि के ऊपर खुद बजरंगबली अब प्रसन्न हो चुके हैं। आपके ही अच्छे कर्मों के कारण आपको दोस्तों यह ग्रह गोचर का दोस्तों उपहार मिल रहा है। मंगल का साथ मिलेगा, सूर्य का साथ मिलेगा, साथ ही साथ चंद्रमा भी अब आपका साथ देने वाले हैं और शनि तो पहले से ही आपके ऊपर मेहरबान है। तो आइए जानते हैं कि आखिर आप लोगों के जीवन में क्या-क्या खुशियां आने वाली हैं। परंतु दोस्तों, आप जानते ही हैं कि जब जब आपके जीवन में खुशियां आती है तब तब पीछे पीछे मुसीबतें भी दोस्तों छुप छुप कर आ ही जाती है और आपकी ही कुछ गलतियां ऐसी हो जाती है कि दोस्तों फिर खुशियां तो गई दूर, मुसीबत से पहले आ जाती है। इसलिए अब आपको गलतियां नहीं करनी है। गलतियों से आपको बचाएंगे, जिससे आप मुसीबतों से भी बचेंगे और केवल खुशियां ही खुशियां आपके जीवन में आएगी। तो आइए जानते हैं कि आखिर व्यापार आपका कैसा रहेगा, नौकरी कैसी रहेगी, स्वास्थ्य कैसा रहेगा, प्रेम संबंध कैसे रहेंगे, आर्थिक स्थिति कैसी रहने वाली है। वीडियो बहुत ही खास है, बहुत ही शानदार है दोस्तों। इस वीडियोस आपको कहीं और नहीं मिलेगी देखने को, इसलिए शुरुआत से लेकर अंत तक हमारे साथ बने रहे। और जो भी बागेश्वर बालाजी महाराज की कृपा चाहता है, अपने ऊपर वीडियो को लाइक करके नीचे कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखना। जय बागेश्वर बालाजी महाराज, आपकी हर मनोकामना पूर्ण होगी। दोस्तों आइए अब बिल्कुल ध्यान से सुनना।
दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि बजरंग बली आज भी अपने भक्तों की हर इच्छा पूरी करने के लिए, उनकी रक्षा करने के लिए, दुश्मनों से उनको बचाने के लिए धरती पर आज भी जीवित है। वह दोस्तों चिरंजीवी है जो कभी मरेंगे नहीं। बजरंग बली को प्रसन्न करना दोस्तों बहुत आसान है, दूसरे देवता को प्रसन्न करना थोड़ा सा मुश्किल है, परंतु बजरंग बली को प्रसन्न करना बहुत आसान है। कहते हैं कि मन में केवल श्री राम का नाम लेने से ही बजरंग बली प्रसन्न हो जाते हैं। और अगर आप हर सोमवार के दिन दोस्तों जब महादेव के मंदिर जाते हैं और जब महादेव की शिवलिंग पर जल चढ़ाते हैं तो भी महादेव के साथ साथ बजरंग बली भी प्रसन्न होते हैं, क्योंकि बजरंग बली ऐसे देवता है जो दिल खोलकर खुशियां लुटाते हैं अपने भक्तों पर। तो दोस्तों आपको बजरंग बली को प्रसन्न करना बहुत जल्दी चाहिए, बजरंग बली को प्रसन्न करना है। तो दोस्तों आप जानते हैं कि क्या करना है। शनिवार के दिन और मंगलवार के दिन हनुमान चालीसा का पाठ नियमित करते रहें। हनुमान चालीसा का पाठ करने से बहुत लाभ है। अगर हम लाभ गिनाने लग जाएंगे तो एक नहीं बल्कि कई बड्ढी बड्ढी वीडियोस हमें बनानी पड़ जाएगी, कई दिनों लग जाएंगे दोस्तों, परंतु उनके लाभ खत्म ही नहीं होंगे। परंतु एक लाभ बता देते हैं कि केवल उनकी। दोस्तों हनुमान चालीसा का पाठ करने से व्यक्ति को जीवन में हर सुख मिलता है, आने वाली हर परेशानियों से बजरंगबली उसे बचाते हैं। साथ ही साथ दोस्तों जो आकस्मिक संकट होते हैं उनसे भी बजरंगबली बचाते हैं, अकाल मृत्यु से भी बचाते हैं। तो बोलिए जय बजरंगबली। अब बात करते हैं शनि देव की। दोस्तों जीवन में अगर सुख शांति चाहिए, जीवन में सुख शांति चाहिए, और अगर आप चाहते हैं कि जीवन में कोई भी लड़ाई झगड़ा किसी से ना हो, घर में सब सुखी सुखी रहें, कभी भी कोई प्रकार की चिंता ना हो, तो शनिदेव को प्रसन्न कर लीजिए, क्योंकि जिसके जीवन में शनिदेव की कृपा रहती है वह व्यक्ति हमेशा हंसता रहता है। शनिदेव की कृपा पाना दोस्तों कोई मुश्किल बात नहीं है। अक्सर हम शनिदेव का नाम सुनकर डर जाते हैं। कई बड्ढे बड्ढे दोस्त तो ज्योतिषाचार्य पंडित शनिदेव का नाम लेकर डरा देते हैं कि आपका शनि भारी है, परंतु यह डरने में मत आइए, न ही इनके बहकावे में आइए। शनिदेव दोस्तों न्यायप्रिय देवता है, यानी कि जो जैसा उसके साथ वैसे हैं शनिदेव। अगर आप अच्छे हैं शनिदेव, अगर आप बुरे हैं तो आपके ऊपर बुरे हैं। कर्मों को तो भोगना ही पड़ेगा और कर्मों के फल देवता को उन्हें शनिदेव, तो जो करोगे वही शनिदेव आपको देंगे। लोगों के प्रति दया रखो, लोगों के प्रति दोस्तों सहानुभूति रखो, मन में छल कपट मत रखो, शनिदेव आपके ऊपर कृपा हमेशा बरसाएंगे। परंतु अगर आपके मन में लोगों के प्रति छल कपट है, लोगों का मन दुखाते हो, आप धर्म ध्यान नहीं करते हो, भगवान को नहीं मानते हो, जीवों में दया नहीं रखते हो, जीवों को क्षति पहुंचाते हो, तो फिर तो दोस्तों शनिदेव का कुप्रभाव आपको भोगना पड़ेगा।
अगर आपके माता पिता खुश हैं, आपके घर के बुजुर्ग आपसे खुश हैं, आपके घर के बच्चे हंसी खुशी से रहते हैं, आपके घर के लोगों की आप इज्जत करते हैं, तो शनिदेव आपके ऊपर प्रसन्न रहेंगे। बस इतना ठान लीजिए, शनिदेव की कृपा चाहते हो तो अच्छे बने रहो। अच्छों के साथ शनिदेव बहुत अच्छा प्रभाव करते हैं। अब बात करते हैं माता लक्ष्मी की। दोस्तों, माता लक्ष्मी सभी जानते हैं कि चंचल होती है, एक जगह पर नहीं टिकती है, चाहे कितना ही दोस्त अच्छा कर लो, माता लक्ष्मी बहुत मुश्किल से टिकती है। परंतु एक बार अगर कहीं पर टिक गई तो सात पुश्तें बैठे बैठे धन खाती है। इसलिए माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के दो उपाय बताएंगे। एक दो उपाय बस कर लेना, आपका घर संसार संवर जाएगा। आपके घर में अगर पैसा टिकता नहीं है, धन दौलत कम आ रहा है, आ भी रहा है, तो इधर उधर व्यर्थ खर्चे हो जाते हैं। हॉस्पिटल में पैसा बढ़ना पड़ता है, ब्याज ब्याज में पैसा भरना पड़ता है, इधर उधर फोकट के खर्चे होते हैं। तो दोस्तों ध्यान से सुनिए, आपको अपने घर की लक्ष्मी का, यानी कि घर में जितनी भी स्त्रियां हैं, उनका सम्मान करना चाहिए। उनका कभी भी मन नहीं दुखाना है आपको। अगर आपके घर की स्त्रियां सुखी हैं तो आपके घर में माता लक्ष्मी अवश्य स्थायी रूप से रहेगी। जिस घर की स्त्रियां खुश हैं, जिस घर के जो छोटे बच्चे हैं, वह उस घर में खुश हैं, उनका मन दुखी नहीं होता। स्त्रियों का मन दुखी नहीं होता है तो समझ जाइए कि उस घर में माता लक्ष्मी स्थायी रूप से रहेगी ही रहेगी। बस घर को स्वच्छ रख लिया करें, थोड़ा सा घर में गंदगी ना करें, घर स्वच्छ होना चाहिए। रोजाना गौमूत्र के छींटे लगाएं, साथ ही साथ गंगा जल के छींटे लगाएं। घर को स्वच्छ रखें, गंदे वाड़ा नहीं रखें। घर के जो बाथरूम होते हैं उनको भी अच्छे स्वच्छ रखें। पूजा घर को बहुत अच्छा रखें। आपके घर में माता लक्ष्मी स्थायी रूप से वास करेगी। घर का कोई भी सदस्य मदिरा पान नहीं करे, न ही गलत संगत में हो, ना ही दोस्तों मांसाहारी हो, इस बात का ध्यान रखिए। ना ही अंडा, ना ही मांस, ना ही कोई अलग चीज होना चाहिए। घर में माता रानी स्थायी रूप से वास अवश्य करेगी। अब बात करते हैं दोस्तों की बालाजी महाराज कैसी असीम कृपा बरसा रहे हैं। तो दोस्तों ये जो तीन चीजें बताई, सबसे पहली चीज बजरंगबली को प्रसन्न करना, फिर शनिदेव को प्रसन्न करना और फिर माता लक्ष्मी को। ये तीनों चीजें अगर आपकी हो गई तो समझ जाइए कि जीवन में किसी भी ज्योतिष के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ना ही आपको कभी अपना राशिफल देखने की जरूरत पड़ेगी। हम खुद ये कह रहे हैं, हम भी नहीं चाहते कि आप हमसे जुड़े हुए हो और आप हमारे वीडियो देखना बंद कर दो, परंतु यह सत्य है कि जिसने ये तीन काम कर लिया उसको कोई भी हथकंडा अपनाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि उसका जीवन तो यूं ही सुखी हो गया।
आने वाले इन सात दिनों में बस ये तीन काम कर लो, बस ये तीन काम कर लो जो हमने बताया है। देखिएगा आपके जीवन में क्या परिवर्तन आठवें दिन से ही होना शुरू हो जाता है। धीरे धीरे आपको खुद को परिवर्तन देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा भी अगर कोई सवाल हो, आपके मन में कोई बात अगर समझ नहीं आ रही हो, तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर आप हमें अवश्य पूछिए, हम आपको अवश्य बता देंगे। दोस्तों, मनुष्य तन का सदुपयोग करना चाहिए। बहुत भाग्य से मानव तन मिलता है, यानी कि जो इंसान का जन्म होता है बहुत भाग्य से मिलता है। अगर आप एक इंसान हो जो हो ही, आप एक स्वाभाविक इंसान हो, तो आपका भाग्य बहुत तेज। जब भी आपको यह जीवन मिला है, यह मनुष्य का शरीर मिला है, इसका सदुपयोग करिए, सभी की भलाई करिए, सभी के प्रति दया का भाव रखिए, सभी की मदद करिए और भगवान का नाम जप लिए। दोस्तों, अगले 24 घंटे पैसों के लेन देन से थोड़ा सा परहेज रखिएगा। न ही किसी से पैसा लेना है और न ही किसी को पैसा देना है। आपको आज के दिन थोड़ी सी नई नई जिम्मेदारियां मिलने वाली है, लेकिन एक्स्ट्रा काम करने से आपके निजी कामों में रुकावटें आ सकती हैं, इसलिए कोई ज्यादा इधर उधर के बोझ मत लीजिएगा। जो करते आ रहे हो वह करिए, अपनी जिम्मेदारियां बखूबी निभाई है, लेकिन इधर उधर के काम आपने लिए तो आप अपनी जिम्मेदारियों को भी ढंग से नहीं निभा पाओगे। एक समय में एक काम करेंगे तो अच्छा रहेगा, वरना एक हाथ से दस काम करोगे तो दोस्तों फिर दसों काम तो बिगड़ने ही बिगड़ने हैं। दोस्तों, ध्यान से सुनना कि बच्चों के साथ डांट फटकार की जगह दोस्ताना व्यवहार रखिए। आपके बच्चे, आपकी संतान, आपके परिवार के बच्चे, उनके साथ थोड़ी सी अच्छे से नर्मदा से पेश आए। इस समय उनका मार्गदर्शन करना बहुत जरूरी है। आपके बच्चों, आपकी संतान की तरफ से आपको कोई खुशी मिल सकती है। आपको दोस्तों कोई ऐसा मौका मिलेगा उनकी तरफ से जिससे आप दोस्त तो खुशी खुशी समझाओगे नहीं। व्यावसायिक गतिविधियों में जो चीजें रुकावट का कारण बन रही हैं उन्हें नजरअंदाज करें और दूसरे काम पर ध्यान दें। हालांकि आपको अपनी मेहनत के बहुत अच्छे परिणाम मिलेंगे। कागजी कामों में गलती हो सकती है। सीनियर से भी आपको मदद लेना ठीक रहेगा। दोस्तों, कागजी कार्रवाई बिल्कुल सोच समझ कर करें। कहीं पर साइन कर रहे हो, हस्ताक्षर कर रहे हो तो बिल्कुल ध्यान से करें, कोई गड़बड़ हो सकती है। दोस्तों, आप अपने बड़ों की मदद ले सकते हैं तो अच्छा रहेगा। कोई भी काम बिना नॉलेज के मत करिएगा। जिस काम में दोस्तों आपको जानकारी ना हो, उस काम में दोस्तों आपको आगे बढ़ना ही नहीं चाहिए। किसी की मदद लेकर आगे बढ़ेंगे तो अच्छा रहेगा।
परिवार के सदस्यों के व्यक्तिगत मामलों में हस्तक्षेप न करें, यानी कि परिवार के लोगों के सदस्यों की जो दोस्त पर्सनल है उनकी चीजों में आपको दखलंदाजी नहीं करना चाहिए। दोस्तों ध्यान से सुनिए कि वैवाहिक लोग, विवाहित जो हैं, उनके जीवन में थोड़ा सा दोस्तों कलह मच सकता है, लड़ाई झगड़े हो सकते हैं। प्रेमी जोड़ों के बीच में भी यही सेम चीज लागू होने वाली है। आपकी जिंदगी में किसी बात को लेकर आपका पार्टनर आपसे नाराज हो सकता है, आपसे लड़ाई झगड़ा भी हो सकता है, या फिर पार्टनर की किसी बात को लेकर आप दोस्तों से नाराज हो सकते हैं, उस बात को लेकर लड़ाई भी हो सकती है। चीजों को शांति से अगर सुलझा लिया जाए, निपटा दिया जाए तो अच्छा रहेगा, अन्यथा रिश्ते नातों में दोस्तों लंबे समय के लिए दूरियां आ सकती हैं। वहीं जो विवाह योग्य लोग हैं उनको अपने मनपसंद का रिश्ता मिल सकता है। उनके लिए दोस्तों समय बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है। जिन लोगों के घर वाले प्रेम संबंधों के लिए मान नहीं रहे थे, उनके घर वाले अब प्रेम स्वीकृति के लिए मान सकते हैं दोस्तों, इसलिए तैयारी में रहिएगा, थोड़ी सी कोशिश करिएगा, आपके घर वालों की तरफ से आपको मंजूरी मिल सकती है। साथ ही दोस्तों आज का यह दिन बहुत ही खास है। बजरंगबली की कृपा तो आपको मिल ही रही है, साथ ही महादेव की भी कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी। ऐसे में आज आपको लोगों के लिए कुछ ना कुछ अवश्य करना चाहिए, यानी कि दोस्तों ध्यान रखिए कि आज किसी गरीब की मदद आप जरूर करें। कोई भी दोस्तों आपको राह में चलता हुआ जरूरतमंद दिख जाए, उसकी मदद जरूर करिएगा। किसी को खाना खिला दें या फिर किसी को पानी पिला दें, किसी को जरूरत की कोई चीज दे दें। एक बात ध्यान रखिएगा कि किसी भी दोस्तों भिखारी को या भिक्षुक को आप पैसा बिल्कुल भी ना दें। किसी को अगर आप पैसा दे रहे हो तो अगर वह जरूरतमंद है, मान लीजिए किसी का पांव नहीं है, किसी का हाथ नहीं है, जो कमाने योग्य ही नहीं है, तो आप उसकी पैसों से मदद कर सकते हैं। लेकिन जो थोड़ा सा दोस्त अच्छा भी है और वह आपसे पैसा मांग रहा है, तो उसे पैसा नहीं बल्कि उसकी कुछ जरूरत की चीज दे दें, खाने की दे दें या फिर दोस्तों कुछ पहनने की वस्तु दे दें, लेकिन उसको पैसा देकर उसको और मजबूरन भिखारी मत बनाइए। आप सभी से इसी चीज की हम विनती करते हैं। आपकी दोस्तों किसी चीज में रुकावट आ सकती है जिससे दोस्तों आप पूरे दिन उस चीज को लेकर थोड़े से परेशान रहोगे। वैसे तो दिन बहुत ही अच्छा है, परंतु किसी चीज अगर रुकावट आती है तो आपको अपने अहम को दोस्तों साइड में रखकर अपने अपनों से मदद जरूर ले लेनी चाहिए। आप दोस्तों मदद लेने से हिचकिचाते हो, अपना स्वाभिमान कम मानते हो कि मैं किसी से मदद ले लूंगा तो मेरा स्वाभिमान कम हो जाएगा, लेकिन ये दोस्त तो मानसिकता से आपको अपना निकाल देना है। ये समय बहुत अच्छा है, आपके अच्छे व्यवहार से लोगों के सामने आपकी अच्छी इमेज बन सकती है। अगर आप बेरोजगार हैं और लंबे समय से रोजगार की तलाश में हैं तो यह सप्ताह आपके लिए बहुत ही अच्छा संकेत दे रहा है।
इस दौरान आपकी मेहनत रंग लाएगी। आपको मनचाही नौकरी मिल सकती है या फिर आप छोटा मोटा व्यवसाय शुरू कर सकते हैं। अपनों के साथ यह समय बहुत ही अच्छा गुजरेगा। विशेष रूप से माता पिता का पूरा समर्थन आपको मिलेगा। अगर आप अविवाहित हैं तो आपके लिए विवाह का प्रस्ताव आ सकता है। जल्द ही आप विवाह के बंधन में बढ़ सकते हैं। वहीं दूसरी ओर इस राशि के सिंगल लोगों के लिए भी यह सप्ताह बहुत ही खास रहने वाला है। आपकी रोमांटिक लाइफ की शुरुआत हो सकती है, यानी आपको आपका पार्टनर मिल सकता है। आर्थिक तंगी से बचने के लिए आपको अपने बजट से दुख दूर न जाने की सलाह दी जाती है। बेहतर होगा आप अपने खर्चों की लिस्ट पहले ही तैयार कर लें। यदि सेहत से जुड़ी कोई समस्या हो रही है तो इस दौरान आपको कुछ राहत मिल सकती है। सप्ताह के शुरुआती दिन आपके लिए बहुत ही व्यस्त रहने वाले हैं। इस दौरान निजी और पेशावर जीवन में जिम्मेदारियों का बोझ अधिक रहेगा। ऐसे में आपको दोनों के बीच संतुलन बनाकर चलने में काफी दिक्कतें हो सकती है। हालांकि जल्द ही परिस्थिति में सुधार देखने को मिलेगा। सप्ताह के मध्य में आपको परिवार के साथ अच्छा समय बिताने का अवसर प्राप्त हो सकता है।